असलाम अलेकूम आज की रेसिपी बहुत ही मददार रेसिपी है चंदन कबाब इसको बनाना बहुत ही असान है आप लोग ज़रूर ट्रॉय करें चला यह स्टार्ट करते हैं हमें परस चिकन का कीमा है टूफटी गिराम बीफ का कीमा टूफटी गिराम इस रेसिपी में हम चिकन और बीफ दोनों को मिक्स करके बनाएंगे अपीता पेस वन टेबल स्पून यूज करेंगे प्याज हमने फ्राय कर लिए थ्री टेबल स्पून हम प्याज यूज करेंगे इसमें जिंजर गार्लिक पेस वन टेबल स्पून ब्रेट का स्लाइस एक तो हमने पहले से रोस कर लिया है, हरी मिर्च, पीसिलिये 1 teaspoon, सफायत मिर्च 1 teaspoon, काली मिर्च 1 teaspoon, जीरा पाउडर 1 teaspoon, धनिया पाउडर 1 teaspoon, हाफ टीजपून लाल मिर्च, हाफ टीजपून गरम मसाला, हाफ टीजपून इलाइची पाउडर, नमक हस्बेजाइका, चॉपर में आप चिकन का कीमा, बीफ का कीमा स्मैट कर देंगे, जिंजर गार्लिक पेस, और ये तली भी प्यास स्मैट कर देंगे, पपीटे का आपुह में आप सुआड कर द not का को आतरा क्तरका हमें बीफ देसरै कर देंगे, भीफ न माम आप का के आव सारी मसाले के पाइइठ कर देंगे, इस तरह लोए आपने सारी मसाले में आपने एड जो हैं युआइअ मिक्स कर देंगे इसको हमने चौपर में अच्छी तरह पीस लिया है इसको आप हम 2 घंटे रूम टेमप्रेशर में रख देंगे उसके बाद हम इसको रेडी करेंगे कीमे को जो हमने 2 घंटे रखने के बाद जो है इसके हम कोई भी स्टिक ले ले या पिर आप केपास सीख हो सीख पर जो है इस तरह आप इसके कबाब बना लें हलका हलका पानी लगा के इसको आप कबाब बना लें इस तरह आप सारे कबाब उन्तियार कर लें इस तरह कबाब बना के आप इसको फ्रीज भी कर सकते हैं यह फ्राइ करते हैं ओल को आप पहले से जो है जरब कर लें और इसमें आप कबाब जो है एड कर लें कबाब फ्राइ हो चुके हैं अब इसको हम कोईले का दूआ देंगे कबाब हमारे त्यार हो चुके हैं अब इसको डिशाउट करते हैं बहुत ही अच्छी खुश्बू आ रही है दे शाउट कर दियें बहुत ही मज़दार कबाब बने इसको बहुत ही सॉफ्ट हैं आप लोग जरूर ट्राइ करें पसंद आए लाइक करें कॉमेंट्स करें और मिले चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू सो मच अससलाम अलेकू करें ही मुफ हैँआओ है बंता है पुमे ट्राइब कारें लोग जök सब्सक्के